नमस्ते विद्यार्थी मित्रों, कक्षा सात, हिंदी। आपके टेक्स्ट बुक के रिलेटेड मैं आपको दूसरा ग्रामर समझा रही हूँ। फिर हम चैप्टर करेंगे। आपके चैप्टर के पीछे जो ग्रामर है उसका हम अभ्यास करेंगे। तो जैसे कि मैंने आपको संज्ञा में दो भाव बताए, दो भेद उसको बताए, जातिवाचक और दूसरा है व्यक्तिवाचक। उसी तरह अभी वैसे संज्ञा के पांच प्रकार हैं, लेकिन अभी हमने दो पूरे कर दिए हैं, लेकिन आपकी टेक्स्ट बुक में पांचों के पांचों हैं। तो हम अभी दो कर रहे हैं, एक है जो मैं अभी आपको बता रही हूँ और दूसरा भी आज ही मैं आपको समझाऊंगी। तो सबसे पहले लिखा हुआ है, निम्नलिखित वाक्यों को पढ़कर रेखांकित शब्दों को ध्यान से देखिए। आपके पास पेंसिल अवश्य होगी, अगर नहीं है तो आपके पास रख दीजिए और ले लीजिए, और जो मैं बोल रही हूँ उस पर ज़्यादातर ध्यान दीजिए आप। तो जिस पर रेखांकित पे चिन्ह किया हुआ है आपको ऐसे पता नहीं चलेगा, तो हम उसकी पहले व्याख्या समझ लें। तो व्याख्या है, उपयुक्त वाक्यों में रेखांकित शब्द अहिंसा, चढ़ाई, विनम्रता, शांति, प्रेम, क्षमा, गुण, दोष ऐसे भाव को आदि का बोध कराते हैं, उसे क्या कहते हैं? भाववाचक। कौन सी संज्ञा कहते हैं? भाववाचक संज्ञा। जैसे हमें अभी व्यक्तिवाचक और जातिवाचक देखें, यानी कि भाव, हमारा भाव कैसा होना चाहिए। हर एक व्यक्ति का भाव अलग-अलग होता है। कोई प्रेम भाव वाला होता है, कोई बहुत गुस्से वाला होता है, कोई क्रोधी होता है, तो कोई अहिंसा अहिंसिक होता है, कोई सुंदरता बताता है, किसी में बुढ़ापे का भाव होता है, किसी का मानवता का भाव होता है, और किसी का ऊंचाई का भाव दर्शाता है, तो कोई हार जीत, हर एक व्यक्ति अपना भाव अलग-अलग दर्शाता है। तो हम आज भाववाचक संज्ञा के बारे में समझेंगे। भाववाचक यानी कि सबके भाव अलग-अलग हो, उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। तो इसी तरह नंबर एक में ऐसे लिखा है, हमें अहिंसा के पथ पर चलना चाहिए। तो यहाँ पे कौन से पथ पर चलना चाहिए? अहिंसा के। कौन से? अहिंसा के। तो ये लाइन में आपको अहिंसा एक भाव प्रकट करता है, यानी हुआ भाववाचक कौन सा शब्द है? अहिंसा। तो हमें अगर आपको टेस्ट में ऐसे पूछा जाएगा कि रेखांकित किया हुआ में से भाववाचक कौन सा है, ये शब्द पे चिन्हन करिए, तो आपको समझ में होना चाहिए कि भाव किसमें दर्शाता है, यानी कि इस लाइन में अहिंसा का भाव प्रकट दर्शाया जा रहा है। नंबर दो है, पहाड़ की चढ़ाई बहुत कठिन होती है। पहाड़ की चढ़ाई कैसी होती है? बहुत कठिन। तो यहाँ पे कौन सा भाव है? चढ़ाई का। जैसे हम चढ़ते हैं तो हमें भाव भाव पता चलना चाहिए कि कैसी चढ़ाई है वो, बहुत कठिन। तो चढ़ाई ए भाववाचक है। हमारे व्यवहार में विनम्रता होनी चाहिए। हमारे व्यवहार में क्या होनी चाहिए? विनम्रता। तो कौन सा भाव दर्शा रहे हैं? विनम्रता का। चौथे हैं, महात्मा युद्ध ने शांति, दया और प्रेम का संदेश दिया। ये तो आपसे बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। इसमें तो प्रेम, शांति और दया का भाव बता रहे हैं। तो हमें यहाँ पे शांति, दया और प्रेम वो एक भाववाचक संज्ञा हुई। हमें सिर्फ भाववाचक बताने हैं। तो नंबर पाँच, पाँच में है क्षमा वीरों का आभूषण है। तो कौन से वीरों का आभूषण है? क्षमा। कौन सा भाव है? क्षमा का। तो क्षमा क्या हुई? भाववाचक। तो आप अगर भाववाचक संज्ञा की व्याख्या समझते हो तो आपको ऐसे सेंटेंस दिए गए होंगे और अपने आप ये चिन्ह लगाना होगा कि कौन सा शब्द भाव का दर्शाता है। तो आपको ये ध्यान में हो रहेगा तो ही आप जातिवाचक है, व्यक्तिवाचक है और भाववाचक, ऐसे तीनों में से आपको बता दिया जाएगा कि कौन सा इसमें भाववाचक है, कौन सा व्यक्तिवाचक है, कौन सा जातिवाचक है। तो तीनों में से आपको ढूंढना होगा। तो अगर आपने व्याख्या सही ढंग से समझोगे तो ही इसका अभ्यास आपके लिए एकदम इजी रहेगा, तो आप आसानी से कर सकोगे। तो इसमें लिखा हुआ है भाववाचक संज्ञा।
जो मैंने अभी आपको व्याख्या बताई वही है जो शब्द, गुण, दोष, भाव, दशा आदि का बोध कराता है, उसे भाववाचक संज्ञा कहलाते हैं। क्या लिखा है, कैसे गुण है, क्या दोष कर रहा है वो, कैसी दशा, यानी कि वो कौन सी दशा अवस्था है उनकी, बुढ़ापा दर्शा रहा है, बुढ़िया है, कौन सा भाव है उसमें, ये आदि के गुण दर्शाता है वाक्य में, तो वो भाववाचक संज्ञा कहलाते हैं। तो इसमें आपको मैं ऐसी एक्सरसाइज भी दूंगी प्रैक्टिस के लिए कि आपको अंदाज़ा लगाना है कौन सा शब्द भाववाचक संज्ञा है। तो निम्नलिखित शब्दों में से भाववाचक संज्ञा के चौकर पर राइट की निशान कीजिए। यहाँ पे आपको स्क्वायर में सारे शब्द लिखे हुए हैं, इनमें आपको ध्यान रखना है कौन सा शब्द भाव प्रकट करता है। तो आपको बताना है इनमें से कि कौन सा भाव है। जैसे कि पहले है सच्चाई, यानी कौन सा भाव दर्शा रहा है, सच्चाई का। तो यहाँ पे सच्चाई और सच्चा, इन दोनों में से भाव दर्शा रहा है। ऊंचाई, ऊंचाई भी क्या है, यहाँ पे आपको एक भाव दर्शा रहा है, कौन सी ऊंचाई दर्शा रहा है वो बताना है। बचपन भी भाववाचक है। लंबाई, ये इसकी विशेषता है, यानी कि कौन सी विशेषण में आपने समझा होगा, विशेषण यानी क्या, तो जो किसी की विशेषताएं बताए उनमें आएगा ये। अमीरी भी नहीं आ सकता है। लड़ना, कोई लड़कपन हो, कोई लड़ने का भाव दर्शाता हो। बुढ़ापा, जिसमें मैंने राइट किया है वो सारे भाववाचक है। गंगा इसमें नहीं आएगा। ये क्या हुई, गंगा किसमें आएगा, जो मैंने अभी आपको बताया था व्यक्तिवाचक में किसमें आएगा, यानी ये भी भाववाचक संज्ञा नहीं है। तो अगर आपको ये बॉक्स में समझ में आ जाएगा तो इसी दौरान आपको एक्सरसाइज में प्रैक्टिस करनी है। Thank you student.